है आई कॉलकम बैग तो मैं चैनल अब इससे बनाने के लिए फहले हम चाहिन लेंगे एक 20 चाहिन लिए और इसह कुल नवल जाने है और इस तरह के सिक रिंग बना लिए अब इसी रिंग में हमें एक, दो, तीन तीन चैन लेके इसी रिंग में हमारे को 15 टाइम डबल क्रोशया निकालने हैं तो एक की चैन को भी काउंट करेंगे एक और ये दो हो गए हमारे पास दो डबल क्रोशया हो गए हैं इस दो अबल क्रोशया है तो इस दो तीन तीन चाँ ताच छे साथ आट लो देस गेरा बारा तेरा चोदा और ये लास्ट का पंदरा पंदरा डबल क्रोशया निकाल लिए हैं अब इसको हम जॉइन कर देंगे यहां पर फर्स्ट वाले डबल क्रोशया के ठर्ट चैन में डालके इससे जॉइन कर लेंगे इस तरीके से अब दिखें यहां तीन चैन लेंगे और सेम स्पेस में एक डबल क्रोशया बनाएंगे ये टोटल दो डबल क्रोशया हमारे पास एक की चैन में हो गए एक ही चैन में दो डबल क्रोशया निकालेंगे फिर इसके नेक्स चैन में डालेंगे यहां भी हम दो डबल क्रोशया बनाएंगे यानि कि हर चैन में हमें 2-2 डूबल कुरोशय बनाना है पहले हमारे पास 15 डूबल कुरोशय थे अब 30 डूबल कुरोशय हो जाएंगे सब में 2-2 डूबल कुरोशय बना के ये round complete करते हैं ये देखे round हमारा complete हो गया अब हम क्या करेंगे एक, दो, तीन चैन लेंगे और दो चैन स्पेस के लिए टोटल पाथ चैन लेंगे तो यहां से यह जो हमने दो-दो डबल क्रोश्य बनाए हैं तो फर्स्ट वाले डबल क्रोश्य को छोड़के सेकंड वाली चैन में डालेंगे एक double crochet बनाएंगे फिर एक दो chain का gap लेंगे फिर एक skip करेंगे double crochet और second वाले में फिर एक double crochet बनाएंगे यह दिखिए फिर दो chain लेंगे एक तो और एक skip करके second में double crochet इसी तरीके से हमें यह round को complete करना है यह round हम इसी तरीके से complete कर लेते हैं यह दिखिए round complete हो गया है तो आप क्या करेंगे देखिए एक दो तीन chain लिए और same space में हमें दो double crochet बनाना है यह दो double crochet हो टोटल तीन double crochet हो गए एक space में अब next में आएंगे इसमें भी तीन double crochet निकालेंगे एक दो और यह तीन फिर next space में आएंगे इसमें भी तीन double crochet निकालेंगे एक दो और तीन यानिके हर space में हमें तीन तीन double crochet के साथ work complete करना है तो यह वाला round मैं ऐसे ही complete करके फिर आपको दिखाती हूं यह दिखे राउन मेरा complete हो गया है इस तरीके से बन गया अब देखे क्या करेंगे अब यहां से हमें तीन चैनलेंगे दो तीन चैनली नेक्स चैनल में एक डबल क्रोश्या दो फिर नेक्स्ट में डबल क्रोश्या तीन हो गया यह चार हुआ कि पार अच्छे और यह साथ साथ डबल क्रोश्या हमने बना लिए साथ चैन में अब यहां पर हम एक और यह दो दो चैन का स्पेस लेंगे और इसके नेक्स्ट वाले में आ जाएंगे इस वाले में फिर यहां पर हम साथ डबल क्रोश्या बनाएंगे एक दो तीन चार पाच छे और यह साथ साथ डबल क्रोश्या और फिर बना लिए हमने और फिर से दो चैन का गैप लेंगे और फिर उसके नेक्स्ट वाले चैन से साथ डबल क्रोश्या बनाएंग इसी तरीके से हमें यह वाला राउंड कंप्लीट करना ए यह देखिए वाला रांग भी मेरा कम्प्लीट हो गया अब देखिए यहां पर हम तीन चैनल लेंगे एक दो तीन और सेम स्पेस में जहां हमने अभी निकाला है वहीं पेसे हमें एक डबल क्रोश्या निकालना है तो यह पहले वाले लूप पर हमारे पास दो डबल क्रोश्या निकालना है 1 1 2 नीचे में सात डबल क्रोश्या वन ती तो अब हमारे पास 9 डबल क्रोश्या हाने चाहिए तो 2 यह हमने एक साथ निकाल लिए हैं तीन चैनलोगज और यह देखिए कि पांच छे साथ यह हमारा लास्ट वाला लूप है इसमें हम दो बार निकालेंगे तो एक डबल क्रोश्या और यह दो डबल क्रोश्या यह हमारे पास नो डबल क्रोश्या अब यहां पर जो हमने दो का चैन दिया था इसके उपर हम तीन चैन बनाएंगे एक दो और तीन चैन लेंगे और फिर यह फर्स्ट वाले डबल क्रोश्या के उपर दो डबल क्रोश्या बनाएंगे पहले और लास्ट वाले डबल क्रोशिया के उपर दो डबल क्रोशिया और बीच में एक एक तो पहले हमने साथ बनाये थे अब हमारे पास नो हो जाएंगे ये दो डबल क्रोशिया हो गए है तीन चार पाँच चैनल साथ और ये लास्ट वाले पर दो डबल क्रोशिया बनाएंगे आठ और एक ये नो नो डबल क्रोशिया हो गए है फिर से तीन चैनल लेंगे और सेम प्रोसेस से ये पूरी रो हम कंप्लेट करेंगे तो इसे तरीके से तो इसे तरीके से एक ऐसी बनाते विए ये रांड में गुक्राइट कर लेती हैं यह दिखी रॉंग मेरा कम्प्लीट हो गया है अब नेक्स रॉंग में फिर हम तीन चैनल लेंगे एक तू तीन चैनल लिए और सेम स्पेस में एक डबल क्रोशिया और निकालेंगे यहां पर हर रॉंग में हम एक दोनों साट से एक एक फंदा बढ़ा रहे हैं और इसके बाद नेक्स चैनल में एक डबल क्रोशिया फिर उसके नेक्स में एक इसको कॉंट करते जाहेंगे दो तीन चार पांच फिर इसके नेक्स में छेर साट आग्स आग्स नो तेस गयार और लेग्स कि यारवा फंदा उसी में एक ही फंदे में एक डबल क्रोशिया में दो डबल क्रोशिया तो टोटल यह हमारे पास गयारा हो गए पहले साथ थे फिर नौ हुए फिर गयारा हुए हर बार दो दो बढ़ते जाएंगे इसको काउंट कर लेते हैं वान टू त्री पॉर five 118 9 10 11 11 डबल क्रोशिया हो गए तो फिर चार चैन लेंगे πर यह जो सिर चाहं और इसके नेकिस we his टो ओले में यह सेम प्रोसेस करना है एक क्रेंट डबल क्रोश्या में जोडर्य सेम्स्प्रे बात असके बासे हर जान में एकड़ास ठोप स्टॉसिया डिखें, फस्ट और लास्ट में हमें दो डबल क्रोश्य बनाने हैं बाकि सम्में बीच के जितने भी हैं, सम्में 11 डबल क्रोश्य बनाएंगे यह लास्ट वाले में दो बनाएंगे टूटल मेरे पस क्यारा डबल क्रोशे होगे फिर से चार चैन देंगे और सेम वर्ग हम इस पूरी रो में करके इस तो को कम्प्लीट कर लेते हैं यह देखे वाली रो भी मेरी कम्प्लीट होगी है तो अब नेक्स्ट रो है इसकी इसमें तीन चैन लेंगे और सेम स्पेस में हम एक डबल क्रोशे और निकालेंगे जैसे हम पहले करते हैं फिर इसके नेक्स्ट वाली चैन में आएंगे इसमें एक डबल क्रोशे निकालेंगे फिर इसके नेक्स्ट चैन में एक डबल क्रोशे निकालेंगे बीच की सब्वी चैनों में हम एक-एक डबल क्रोशय बनाएंगे, लास्ट वाले में दो डबल क्रोशय बनाएंगे, पहले हमने साथ डबल क्रोशय का पैटन बनाय था, उसके बाद 9 हुए, फिर 11 हुए, अब की बार हमारे पास 13 डबल क्रोशय हो जाएंगे, यह दिखे, कि यह लास्ट वाले में हम दो निकालेंगे बारा और यह तेरा तेरा डबल क्रोश्य हो गया इसमें हमें फिर से चार चैन बनानी है दो तीन चार नीचे भी हमने नेक्स्ट वाले पैटन में यहां पर भी हमें एक चैन में दो डबल क्रोश्य बनाने हैं उसके बाद पीच के सभी चैनों में एक डबल क्रोश्य लेंगे कि तीन कि चार कि बीच के सभी चैन में हमें एक डबल क्रोश्य बनाना है और फर्स्ट और लास्ट वाले चैन में दो डबल क्रोश्य एक साथ निकालने हैं एक ही चैन में देखिए लास्ट वाली चेन है इसमें हम दो डबल क्रोशे बनाएंगे फिर चार चैन लेंगे और और नेक्स्ट वाले में जोइन करेंगे इसी तरीके से हमें इस तरीके से कंप्लीट करनी है यह देखिए ये रव भी मेरी कंप्लीट हो गई है अब तक हम फंदे बढ़ाते आये थे अब हमें घटाने है तो देखिए कैसे करेंगे यहां पे हम है यहां से हम एक स्लिप 15 लेकि 1 चैन को स्किप कर देंगे इसके बाद यहां पर हम UM 12, 3 double crochet L सौरी दो चैन लेंगे यहां पर हम दिखें दो चैन लेए और नेक्सटेंड मैं एंगे इसमें हाफ डबल क्रोश अबनेय gesch रबनेंगे मेंडो हो गए फिर नेक्स चेंड मेंगे हार्प डूबल कुरोशिया तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस घ्यारा देखीये दोनों तरफ से हमने एक डूबल कुरुशिया जो है स्किप कर दिया तो यह डिक्रीज हो गए एकर और यह अपर पास देरा डूबल कुरुशिया अब अब हमारे पास 11च अब यहा चैन बनाएँगे एक दो तीन चार और ये पांच पांच चैन बनाएंगे और इसमें हमें एक डबल कुरूशे बनाना है सुरी तीन डबल कुरूशे बनाना है एक दो और ये तीन इस सेंटर में हमने तीन डबल कुरूशे बनाए अब फिर यहां पर पांच चैन लेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच चेन दिए, अब फिर से इस वाले को हमने फर्स्ट जो डबल क्रोशे है, इसको skip करना है, और सेकंड में आके हमें, हाफ डबल क्रोशे हम नाने है, टोटल 11 टाइम हमें, हाफ डबल क्रोशे हम नाने है, तो टू हो गया, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, और ये 11 ये लास्ट वाला हमें, skip करना है, तो फिर पांच चैन लेंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच चैन लिए, और यहाँ पे इस चैन में हमें, तीन डबल क्रोश्य बनाने है एक दू और ये तीन डबल क्रोश्य हो गए फिर 5 चैन लेंगे और फिर यहां पर एक == करके सेकंड में हम 17 हाफ डबल क्रोशच बनाएंगी इसी तरीक से इसा को भी हम spoilt कर लेते हैं झाली में दिखे ये इसी तरीके से चलेगा हमारा कि यह दिखिए वाला रो मेरा कमप्लीट हो गया है अब देखें नेक्स रॉंग में है तो यहां पर हमें फिर से एक स्किप करना है एक डबल क्रोशिया तो नेक्स्ट वाले में आ जाते हैं slip stitch से यहाँ यहाँ पर हमें दो चैन लेंगे दो चैन लें लिए अब इसके next वाले में जाएंगे यहाँ पर half double crochet उसके next में जाएंगे एक half double crochet फिर next chain में जाएंगे यहाँ भी half double crochet फिर इसके next राउंड चैन में एक हाफ डबल क्रोश्या हर चैन में एक हाफ डबल क्रोश्या बनाना है फर्स्ट और लास्ट को स्किप कर देना है यहां अब हम डिक्रीज कर रहे हैं फंदे यह दिखिये यह लास्ट वाला है मेरा इसमें भी एक डबल करूशे मना लिए और इस वाले को हम स्किप कर देंगे अब यहाँ पे फिर 5 चैन लेंगे 1 2 3 4 5 पांच चैन लिए अब इसमें हमें 3 डबल करूशे बनाने है एक, दो, तीन, तीन डबल क्रोशे बनाएं, एक, दो, तीन, तीन चैन का गैप लिए, और फिर इस वाले में आएंगे, यहाँ पे भी हम, तीन डबल क्रोशे बनाएंगे, एक, दो, तीन, तीन डबल क्रोशे यहाँ भी हो गया हमारे पास, पहले एक था, अब दो का पैटन हो गया, यह इसी तरीके से बढ़ते जाएंगे, अब पांच चैन लेंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच चैन लेके, फर्स्ट वाले स्किप करेंगे, फर्स्ट डबल क्रोशे यहाँ पर हमारे पास, डिक्रीज हो रहे हैं, और यहाँ पर इंक्रीज हो रहे हैं, तो इसी तरीके से इसको बनाएंगे, यह राउंड कंप्लीट कर लेते हैं, यह दिखे, यह राउंड मेरा कंप्लीट हो गया, अब यहाँ पर फिर पांच चैन लेंगे, एक, दो, तीन, चार पांच पांच चैन लेंगे और फस्ट वालर स्कीप करके सस्ट में डालेंगे के यहां पे कि हाफ डबट नद गरोश्य बना लएंगे कि हमारे पास एक हुआ next वाले में half double crochet दो उसके next में 3 उसके next में 4 उसके next में 5 उसके next में 6 और उसके next में 7 यहां पे भी यह वाला double crochet हमने skip कर दिया अब फिर से 5 चान लेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच पांच चैन लिए और यह जो हमारे पस गैप है इसमें हम तीन डबल कुरुशे बनाएंगे एक, दो, तीन तीन डबल कुरुशे हो गया फिर एक, दो, तीन तीन चैन लिए और इस वाले इस गैप में डालेंगे यहाँ पर फिर से तीन डबल कुरुशे बनाएंगे एक, दो, और यह तीन फिर तीन चैन लिएंगे, एक, तो, तीन और फिर इस वाले गैप में डालके तीन डबल कुरुशे बनाएंगे एक दो और ये तीन दिखिए इस तरीके से हो गया अब फिर पांच चैन लेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच पांच चैन लेंगे और इस वाले में फर्स चैन स्किप करके सेकेंड में डालेंगे यहाँ बेक हाफ डबल क्रोशिया अब फिर से हमें साथ हाफ डबल क्रोशिया बनाने है एक दो तीन चार पांच चैन और ये साथ ये वाला हाफ डबल क्रोशिया हम स्किप कर देंगे और फिर से पांच चैन लेंगे इसी तरीके से हमें ये पूरी रोग को कंप्लीट करना है तो ये मैं कंप्लीट करके फिर आगे आगे आपको दिखाती हूँ ये दिखिए हम अपने नेक्स ट्राउंड में आ गए है अब यहां देखिए यहां पर हम अब छे चैन लेंगे यहां पांच लिए थे अब छे लेंगे एक दो तीन चार पांच छे चैन लिए और इस वाली जाली में हम तीन डबल क्रोशा बनाएंगे एक दो और ये तीन डबल क्रोशा हो गए तीन चैन लेंगे एक तो तीन फिर नेक्स वाली जाली में तीन डबल क्रोशा बनाएंगे एक दो तीन फिर एक दो तीन चैन लिए फिर नेक्स जाली में एक दो और ये तीन डबल क्रोशा बना लिए फिर एक तो तीन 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 चैन लेंगे और नेक्स्ट वैली जाली में 3 डबल कुरुश्या एक दो और ये ये 3, तीन डबल कुरुश्या हम बना लिये हैं यहाँ पर, फिर से यहाँ पर 6 चैन लेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, और यह चैन लिए, अब फिर से यहाँ पे हमें एक एक स्किप करना है, और उसके नेक्स्ट में डाना है, यह दिखे, यहाँ पे एक आफ डबल कुरोशिया, फिर उसके नेक्स्ट में एक आफ डबल कुरोशिया, उसके नेक्स्ट में आफ डब करोश्या को यह को हुआ है ऐसके नेक्स्ट में एकाफ डीज़क्र दब्ल ग्रीज्य और उसके नेट्स्ट में खाफ डीज्या कि एख महले करना है यह वहीं कीप करेंगे रीह मारे पर टोटल पांच हो गए एक, दो, तीन, चार, पांच अब यहाँ पे फिर छे चैन लेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे और सेम जैसे हमने यहाँ बना है इसी तरीके से पूरा राउंड कम्प्लेट करेंगे इधर तीन डबल कुरोशा लेके एक, दो, तीन, एक, तो, तीन चैन और फिर तीन डबल कुरोशा बनाएंगे इस जाली में तो इसी तरीके से हम यह राउंड भी कम्प्लेट कर लेते हैं फिर आपको दिखाते हैं यह दिखे, यहाँ तक मेरा फिर कम्प्लेट होगी है यह राउंड अब नेक्स ड़ाउंड में क्या करेंगे हम यहाँ पर हम एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ साथ चैन बना लिये हैं और अब इस वाले चैन में डालेंगे यहाँ पर तीन डबल कुरोशा लेंगे एक, दो, तीन और फिर नेक्सट वाले में डालेंगे यहाँ पर तीन डबल कुरोशा बनाएंगे एक, दो, तीन एक, दो, तीन चैन लेंगे और यहाँ पर नेक्स चाली में तीन डबल कुरोश्या तीन फिर एक तू तीन चैन लेंगे नेक्स चाली में फिर तीन डूबल क्रूशे बनाएंगे एक तू तू तीन डूबल क्रूशे बनाएंगे एक तू तीन और नेक्स चाली में फिर से तीन डूबल क्रूशे बनाएंगे एक दू और ये तीन डूबल क्रूशे यहाँ पिर साथ चैन लेंगे एक दू तीन चार पांच छे और ये साथ चैन साथ चैन लेके ये वाला स्किप करेंगे सेकंड में डालेंगे एक हाप डूबल क्रूशे बनाएंगे और फिर next में डालेंगे एक हाफ double crochet बनाएंगे और यह वाला chain स्किप करेंगे फिर से 7 chain लेंगे एक, तू, तीन, चार, पांच, छे, साथ और फिर next जाली में तीन double crochet बनाके सेम तरीके से जैसे हमने यहाँ बनाया है इसको complete करेंगे यह round मेरा complete हो गया है यहाँ पर साथ chain बना ली है अब देखिए इसको यहाँ add कर देंगे यहाँ पर तीन chain लेंगे तीन double crochet बनाएंगे एक, दो, और यह तीन, तीन double crochet बनाएं अब यहाँ पर एक, तू, तीन chain लेंगे नेक्स्ट वेलेमेंट डाल के एक, दो, और यह तीन, तीन double crochet बना लिएंगे फिर एक, तू, तीन chain लिएंगे नेक्स्ट में डालेंगे यहाँ पर तीन double crochet बनाएंगे एक, दो, और यह तीन, फिर तीन chain लेंगे एक, दो, तीन, और नेक्स्ट वाली जाली में डालके एक, तीन double crochet एक, दो, और यह तीन, फिर तीन chain लेंगे एक, तू, तीन chain लिए, नेक्स्ट जाली में डालेंगे यहाँ पर भी तीन double crochet बनाएंगे, एक, दो, और यह तीन double crochet हो गए, फिर तीन chain, एक, तू, तीन, और यह लास्ट वाली जाली में डालेंगे, यहाँ पर भी तीन double crochet बनाएंगे, एक, दो, और यह, तीन double crochet बनाएंगे, यहाँ पर पांच chain लेंगे, एक, दो, तीन, चार्व, पांच, पांच chain लेंगे, और इस वाले में आ जाएंगे, यहाँ से फिर तीन double crochet, एक, दो, और यह, तीन, फिर एक, तो, तीन chain और सेम तरीके से बनाते जाएंगे, अब देखिए, यह जो हमने पांच chain कर लिया है gap, अब यहाँ पर हम यह वाला जैसे हमने यहाँ पर start किया था, अब यहाँ पर सुरू हो जाएगा, और यह कम होता जाएगा, यहाँ पर बढ़ता जाएगा, तो अब इसको हम इसी तरीके से जितना चाहे लंबा बना सकते हैं यही तरीके से इसको हमें बनाना है यही वाला पैटर्न हमारा अब यहां पे स्टार्ट होगा है यहां पे अभी हमारे पास एक जाली है फिर दो जाली होगे फिर तेन इसी तरीके से बढ़ेगा और यहाँ पे कम होता जाएगा तो हम इसी को थोड़ा सा लंबा मैं आपको करके फिर दिखाती हो सेम तरीके से बनना है हम आपको एक पर मैं पूरा बना के फिर दिखाती हो यह देखिए मेरा यहाँ तक कमप्लेट हो गया है अब उसी तरीके से करना है हमें जैसे अभी बनाये था हमने सेम वैसे ही इसमें करेंगे यहाँ पर हमें सिंगल क्रोशेल लेना है एक दो और तीन तीन सिंगल क्रोशेल लिए इस वाले को स्किप करेंगे और यहाँ आप से हम एक दो तीन चार पांच पांच चैनल लिए देखे अब इसमें हमें फिर से सिंगल क्रोशे बनाना है दो और यह तीन तीन डबल क्रोशे हो गए एक दो तीन चार पांच पांच चैनल लिए अब फिर से हम इसमें आ जायेंगे इसमें सिंगल क्रोशे सबक्रना है जिस पर डबल से किये थे अब उसमें सिंगल से करना है हमे I कि इसमें वन टू और त्री त्री सिंगल कुरूश हम ना लिए अब इन दोनों की बीच में एक डिबल सिंगल कुरूश हम नाएंगे एक दो जैसे हम पहले वर्क करते आ रहे थें इसी तरीके से करेंगे जोब आप बनाने लगेंगे तो आपको आगे का अपने सही समझाता रहेगा इसी तरीके से हमें बढ़ाते हुए हम जितना चाहें इसको बढ़ा या छोटा बना सकते हैं अभी जितने भी हमारे पास जालियां हैं इनमें तीन तीन बनाएंगे और जो तीन डबल क्रोश्या थे उसमें हम दो सिंगल क्रोश्य बनाएंगे हम देखे इसमें दो सिंगल क्रोश्या और इसमें तीन सिंगल क्रोश्या हम देखे इसी तरीके से बनाना है अब यहां आ गया है इस वाले को स्किप करेंगे और यहां पास चैन लेंगे और इसमें हम तीन डबल क्रोश्या बनाएंगे फिर पास चैन लेंगे और अब यहां पर सेम हमें वर्क करना है जैसे वहां किये थे तीन सिंगल क्रोश्या लेंगे यहां यह देखें यहां तक अब मेरा कंप्लीट हो चुका है अब इसी तरीके से हमें इसको बढ़ा करना है यही वाला पैटन अब फिर से रिपीट होगा अब यहां से हम इसी जैसे हमने यहां फर्स ट्रोव से करिया था वैसे ही बढ़ाते जाएंगे इसी को हम उपर बनाएंगे और उस से उपर अगर हमें बढ़ा करना है तो और बना सकते हैं जितना चाहे आप बढ़ा करना चाहें इसको बढ़ा सकते हैं ये देखें मैंने बना के त्यार कर लिया है और ये कितना सुंदर लग रहा है देखे कहीं कोई जोल नहीं आया कोई वेव नहीं है और यह मैंने दो पैटन बनाये है और दो पैटन मेरा बहुत अच्छा लंबा हो गया है आप चाहें तो इसमें अपनी पसंद से दो, तीन, चार जितना बड़ा बनाना चाहें बना सकते हैं यह बहुत ही बड़ा बन के तयार हुआ है आप देखें देखने में कितना सुन्दर लग रहा है बहुत प्यारा है आए हो फ्रेंड आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई है तो लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए धन्यवाद